Welcome to EXAMINATION 27। आज के सेशन में हम पढ़ेंगे अनुपात और समानुपात का पार्ट थर्ड। तो चलिए क्वेश्चंस को हल करते हैं। ये दिया है, दो बर्तनों ए तथा बी में दूध और पानी के मिश्रण क्रमशः पाँच अनुपात तीन तथा दो अनुपात तीन के अनुपात में है। इन मिश्रण को किस अनुपात में मिलाया जाए कि नए मिश्रण में आधा दूध और आधा पानी हो। हमें क्या दिया है, दूध और पानी का मिश्रण किस अनुपात में दिया है, पाँच अनुपात तीन। तो पाँच क्या हो जाएगा पानी और तीन क्या हो जाएगा दूध। इसी प्रकार यहाँ पे दो मिल्क हो जाएगा और तीन वाटर हो जाएगा, और दो दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आठ, और इस दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाता है पाँच हो जाता है। हम दोस्तों मिल्क को बेस मानकर हल करेंगे। तो हमें मिल्क और वाटर का मिक्सचर किस Ratio में दिया है, फाइव Ratio थ्री और टू Ratio थ्री। हम मिल्क को बेस मान लेते हैं, पाँच बटे पाँच और तीन कितना हो गया दोस्तों आठ। इसी प्रकार यहाँ पे मिल्क कितना है दो, दो और तीन कितना हो गया पाँच। आगे क्वेश्चन में बोला है कि मिश्रण को किस अनुपात में मिलाया जाए कि नए मिश्रण में आधा दूध और आधा पानी हो। तो चलिए मिक्सचर को मिला लेते हैं। वो बोल रहा है आधा दूध और आधा पानी हो, तो एक बटे दो हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों हमें समझ नहीं आ रहा है कि कौन सी वैल्यू बड़ी है और कौन सी वैल्यू छोटी है, इसलिए आठ, पाँच और दो का एलसीएम ले लेते हैं। तो एलसीएम चालीस आ जाता है दोस्तों, आठ, पाँच और दो का। तो यहाँ चालीस का गुणा कर देते हैं, इसके साथ भी चालीस का गुणा कर देते हैं और इसके साथ भी चालीस का गुणा कर देते हैं। ये देखिए आठ से पाँच बार कट गया, पाँच से आठ बार कट गया और ये दो से बीस बार कट जाता है। तो क्या बच जाता है दोस्तों, तो यहाँ पे पाँच गुणा पाँच हो जाता है पच्चीस, यहाँ पे आठ दूनी सोलह और ये बीस। अब क्या करेंगे दोस्तों, पच्चीस में से बीस घटा देते हैं तो कितना बच जाता है पाँच। उसी प्रकार बीस में से सोलह घटा देते हैं, ये आ जाता है चार। तो ये आ गया आंसर दोस्तों, चार अनुपात पाँच के अनुपात में मिलाने पर आधा दूध और आधा पानी होगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। एक साठ लीटर के मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात तीन अनुपात एक है। इस अनुपात को दो अनुपात एक करने के लिए इसमें कितना पानी और मिलाया जाना चाहिए? इस मिश्रण को दो अनुपात एक करने के लिए इसमें कितना और पानी और मिलाया जाना चाहिए? चलिए हल करते हैं।
साठ लीटर मिश्रण में दूध और पानी का Ratio कितना दिया है? तीन Ratio वन के Ratio में दिया है। तीन और एक कितना हो गया दोस्तों? चार। चार भाग साठ का तो एक कितने का हो जाएगा? साठ बटे चार। ये चार से काट देते हैं, चार एकम चार, चार पंचे बीस, पंद्रह बार कट जाता है। दोस्तों ये पानी की वैल्यू आ गई। अब बोल रहे हैं थर्ड भाग अपने को दूध दिया है तो पंद्रह तिया पैंतालीस, क्या हो जाएगा? मिल्क कितना हो जाएगा? पैंतालीस हो जाएगा। और वाटर कितना हो जाएगा? पंद्रह। एक भाग बोला है ना, तो पंद्रह, ये प-, मिल्क वाटर आ गया और ये तीन भाग बोला, पंद्रह तिया पैंतालीस, ये मिल्क की वैल्यू आ गई। फिर क्वेश्चन बोल रहे हो दोस्तों, इस अनुपात को दो अनुपात एक करने के लिए इसमें कितना पानी मिला है, तो हम एक्स मिला देते हैं, ये वाटर है दोस्तों, तो इसमें एक्स मिला देते हैं, तो कितना हो जाता है ये? दो अनुपात एक हो जाता है। ये देखिए दो अनुपात एक बोल रहा है, दो अनुपात एक हो जाता है। अनुपात का मतलब बटे होता है दोस्तों। ये देखिए पैंतालीस अनुपात पंद्रह धन एक्स होता है, तो इसे क्या लिख लेंगे अपन? पैंतालीस बटे पंद्रह धन एक्स और दो अनुपात एक को दो बटे एक। यहाँ पे एक का गुणा पैंतालीस से और दो का गुणा पंद्रह धन एक से कर लेते हैं, पैंतालीस हो जाएगा और पंद्रह दूनी तीस धन दो एक्स। तो कितना पानी मिलाना पड़ेगा दोस्तों? सात दशमलव पाँच लीटर, ऑप्शन नंबर बी आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। एक रुपये पचास पैसे तथा पच्चीस पैसे के तीन सौ अठहत्तर सिक्कों के मूल्य का अनुपात तेरह अनुपात ग्यारह अनुपात सात है। इनमें से पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है? तो चलिए हल करते हैं। हमें एक रुपये पचास पैसे तथा पच्चीस पैसे के सिक्के किस अनुपात में दिए? तेरह अनुपात ग्यारह अनुपात सात में दिए। तो तेरह के साथ एक का गुणा करते हैं एक रुपये के लिए अनुपात, ग्यारह के साथ पचास पैसे में दो, चूँकि पचास पैसे और पचास पैसे मिलकर एक रुपये बनते हैं, इसलिए यहाँ दो का गुणा कर देते हैं दोस्तों। और धन पच्चीस का गुणा पच्चीस पैसे का गुणा चार बार करने पर एक रुपये बनता है, इसलिए क्या करेंगे दोस्तों, सात के साथ चार का गुणा कर देंगे। तो हल कर लेते हैं क्या होगा, ये तेरह एकम तेरह, धन ग्यारह दूनी बाईस धन सात चौके अट्ठाईस। इन सबको जोड़ेंगे दोस्तों तो ये हो जाता है सिक्सटी थ्री। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, ये तिरसठ को हम तिरसठ एक्स मान लेते हैं और टोटल हमें कितने रुपए दिए हुए हैं, तीन सौ अठहत्तर रुपये। एक्स बराबर क्या हो जाएगा, तीन सौ अठहत्तर बटे तिरसठ। ये देखिए तिरसठ से छः बार कट जाता है तो एक्स बराबर क्या आ गया, छः। तो हमसे क्वेश्चन में पूछा है पचास पैसों के सिक्कों की संख्या कितनी है, तो क्या पचास की वैल्यू कितनी, पचास पैसे की वैल्यू कितनी है, बाईस है। ये एक रुपये की और ये पच्चीस पैसे की है। तो क्या करेंगे दोस्तों, बाईस का गुणा छः से कर देंगे, क्योंकि हमें पचास पैसे की पूछा है, एक रुपये की पूछता तो तेरह से करते और पच्चीस पैसे की पूछता तो अट्ठाईस से करते। तो कितना हो जाएगा दोस्तों, बाईस गुणा छः एक सौ बत्तीस। तो पचास पैसे कितने सिक्के होंगे, एक सौ बत्तीस सिक्के होंगे। अगला क्वेश्चन करते हैं, संपूर्ण पृथ्वी पर थल और पानी का अनुपात एक अनुपात दो है। उत्तरी अर्धगोलार्ध पर यह अनुपात दो अनुपात तीन है। दक्षिणी अर्धगोलार्ध पर थल और पानी का अनुपात कितना है? दक्षिणी अर्धगोलार्ध पर थल और पानी का अनुपात ज्ञात करना है। तो हमें थल और पानी का अनुपात कितना दिया है, एक अनुपात दो। तो लैंड हो गया एक और वाटर कितना हो गया, दो। हम क्या करेंगे दोस्तों, हमारी सरलता के लिए इसे सौ मान लेते हैं और इसे दो सौ। तो टोटल कितना हो जाएगा ये, तीन सौ। ये देखो दोस्तों, ये पृथ्वी हो गई, ये उत्तरी गोलार्ध हो गया और ये दक्षिणी गोलार्ध हो गया। और हमें बोला है उत्तरी गोलार्ध में यह दो अनुपात तीन के अनुपात में है। हमें क्वेश्चन क्या बोला है, संपूर्ण पृथ्वी पर थल और पानी का अनुपात एक अनुपात दो है, यानी कि एक बटे दो, आधा आधा होगा। तो दोस्तों, तो तीन सौ का आधा कितना होगा, डेढ़ सौ होगा। डेढ़ सौ उत्तरी गोलार्ध में होगा और डेढ़ सौ दक्षिणी गोलार्ध में होगा। तो तीन और दो कितना हो जाता है दोस्तों, पाँच हो जाता है। पाँच डेढ़ सौ का, तो एक कितने का होगा, एक बटे पाँच कर लेते हैं तो तीस आ जाता है। डेढ़ सौ में पाँच का भाग दे देंगे तो तीस आ जाएगा। अब इस तीस का गुणा दो से कर देंगे और तीन से कर देंगे तो क्या आ जाएगा, साठ और नब्बे आ जाता है। तो यहाँ पे ये थल है और ये पानी है। अब दोस्तों सौ में से साठ भाग आ गया थल का, यहाँ तो यहाँ इस साइड कितना बचा, सौ में से साठ को घटा दो तो चालीस, और पानी का कितना नब्बे भाग यहाँ है, और दो सौ, दो सौ में से नब्बे यहाँ आ गया तो कितना बचा, दो सौ में से नब्बे को घटा दो तो कितना बच जाता है दोस्तों, एक सौ दस बच जाता है। जीरो से जीरो काट दीजिए तो क्या बचा, चार अनुपात ग्यारह। तो दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगा ये चार अनुपात ग्यारह। दक्षिणी गोलार्ध में थल और पानी का अनुपात कितना होगा, चार अनुपात ग्यारह, ऑप्शन नंबर ए। ये रहा क्वेश्चन दोस्तों, एक थैली में एक रुपये पचास पैसे तथा पच्चीस पैसे के सिक्के पाँच अनुपात छः अनुपात आठ के अनुपात में हैं। यदि इस थैली में कुल दो सौ दस रुपये हैं तो प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या ज्ञात करना है, यानी कि एक रुपये और पचास पैसे तथा पच्चीस पैसे के कितने सिक्के हैं ये ज्ञात करना है। चलिए हल करते हैं। एक रुपये और पच्चीस पैसे के सिक्के किस Ratio में दिए, पाँच अनुपात छः अनुपात और आठ के अनुपात में दिए हैं। क्या करेंगे दोस्तों, हम पाँच का एक से गुणा कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, ये पाँच हो जाएगा, छः पंचे तीस, ये तीन सौ हो गया, और पच्चीस अट्ठे कितना होता है, दो सौ। अब दोस्तों इसे रुपए में कन्वर्ट कर देते हैं। ये देखिए ये तो रुपए में ही है, ये पचास पैसे है और ये पच्चीस पैसे है, तो ये कितना हो जाएगा, एक रुपये में सौ पैसे होते हैं तो ये तीन सौ है, तो ये तीन रुपये हो जाएगा दोस्तों। ये तो पाँच रुपये ही रहेगा क्योंकि रुपये ही है। और ये कितना हो जाएगा, ये दो रुपये हो जाएगा। अब क्या करेंगे दोस्तों, इस सबको जोड़ देते हैं तो कितना आ जाता है ये, तीन दो पाँच और पाँच दस। इस दस को हम एक्स मान लेते हैं, दस एक्स। और टोटल कितने रुपए दिए हैं हमें, कुल दो सौ दस रुपये दिए। ये देखिए ये दस से इक्कीस बार कट जाता है तो एक्स बराबर क्या आ गया, इक्कीस आ गया। तो हमसे पूछा प्रत्येक प्रकार के सिक्कों की संख्या ज्ञात कीजिए। एक रुपये के सिक्कों की संख्या, पचास पैसों की संख्या और पच्चीस पैसों के सिक्कों की संख्या ज्ञात करना है हमें। तो ये देखिए दोस्तों, इक्कीस का गुणा पाँच से कर देंगे तो ये हो जाता है एक सौ पाँच। एक रुपये की सिक्कों की संख्या निकल गई। फिर इक्कीस का गुणा छः से कर देंगे तो ये हो जाता है एक सौ छब्बीस। ये पचास पैसों के सिक्के की संख्या निकल गई। अब इक्कीस का गुणा आठ से कर देंगे तो ये हो जाता है एक सौ अड़सठ। एक रुपये के सिक्कों की संख्या एक सौ पाँच आ गई, पचास पैसों के सिक्कों की संख्या एक सौ छब्बीस आ गई और पच्चीस पैसों के सिक्कों की संख्या एक सौ अड़सठ। सॉरी दोस्तों, ये एक सौ अड़सठ है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। एक कार तथा एक रेल की गति का अनुपात क्रमशः पंद्रह अनुपात बाईस है। यदि रेल की गति कार की गति से पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा अधिक हो तो कार की गति कितनी है? तो कार की गति कितनी है ये ज्ञात करना है हमें। तो चलिए हल करते हैं। तो हमें कार और रेल की गति का अनुपात कितना दिया है? पंद्रह अनुपात बाईस दिया है। अधिक या कम के लिए क्या करते हैं दोस्तों, दोनों का अंतर ले लेते हैं। जब हम कभी भी हमें अधिक या कम के क्वेश्चन आए तो दोनों का अंतर ले लेंगे। तो बाईस में से पंद्रह गए कितने बचे? सात बचते हैं। तो एक है सात। अब रेल की गति कार की गति से कितनी अधिक है? पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है। सात पैंतीस का तो एक कितने का होगा? तो सात से काट दीजिए, एक पाँच का होगा। क्योंकि हमसे कार की गति पूछा है तो ये कार की है और ये रेल की है, तो कार की गति पंद्रह है तो हम इसे पंद्रह से गुणा कर देते हैं तो क्या आ जाएगा? पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। कार की गति कितनी हो जाएगी? पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन नंबर ए आएगा। तीन साइकिल की चालों का अनुपात चार अनुपात छः अनुपात आठ है, तो समय का अनुपात ज्ञात करना है हमें। चलिए हल करते हैं इसे। तीन साइकिलों का अनुपात क्या दिया है हमें? चार अनुपात छः अनुपात आठ। तो ये चालों का अनुपात दिया है, तो हमें समय का अनुपात ज्ञात करना है। समय का अनुपात ज्ञात करने के लिए दोस्तों चार को छुपा लेंगे और छः और आठ का गुणा कर देंगे। चार को छुपा कर छः आठ और आठ का गुणा कर देंगे, आठ छिंग अड़तालीस हो जाता है, तो उसे यहाँ लिख देंगे।
फिर छः को छुपा लेंगे और आठ और चार का गुणा कर देंगे, चार और आठ का गुणा कर देंगे छः को छुपा के। आठ चौके कितना हो जाता है, बत्तीस हो जाता है। क्या करेंगे दोस्तों, आठ को छुपा लेंगे और छः और चार का गुणा कर देंगे तो ये हो जाता है चौबीस। तो समय का क्या अनुपात निकल गया दोस्तों, अड़तालीस अनुपात बत्तीस अनुपात चौबीस। अगला क्वेश्चन करते हैं। हरि के पास कुछ गायें तथा कुछ मुर्गे हैं। यदि कुल सिरों की संख्या अड़तालीस तथा पैरों की संख्या 140 हो तो उसके पास कितने मुर्गे हैं? तो चलिए हल करते हैं। टोटल कितने पैर दिए हैं दोस्तों, 140 पैर। और मुर्गों की संख्या पूछा है इसलिए बटे में दो, क्योंकि मुर्गों के दो पैर होते हैं। ऋण सरों की संख्या घटा देते हैं, कितने हैं, अड़तालीस सर हैं। दो सात चौदह, ये सत्तर बार कट जाता है। ऋण अड़तालीस, सत्तर में से अड़तालीस घटा दीजिए, कितना बचा, बाईस बचा। अब देखिए दोस्तों, अड़तालीस सिर में से बाईस सर कितने हो गए, गाय के हो गए। तो अड़तालीस में से बाईस गए, कितने बचे, छब्बीस। तो मुर्गी कितनी होगी, छब्बीस मुर्गी होगी, मुर्गी छब्बीस होगी। तो अब हमारा दोस्तों अनुपात और समानुपात खत्म हो जाता है दोस्तों। इसके बाद हम साझा पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you for watching.